बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Daily Fantastic Food. आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त स्नैक टाइम रेसिपी को शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राइस फ्लोर वन कप लिया है हमने यहाँ पर और फिर हम इसमें यूज़ करेंगे एक कप के बराबर गुड़। ये है जागरी पाउडर यानी गुड़। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। इसकी जगह आप वाइट शुगर भी यूज़ कर सकते हैं या ब्राउन शुगर जो अवेलेबल हो। जी, यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे सफ़ेद तिलों का, यानी कि वाइट सेसम। सेसमी सीड बहुत अच्छे होते हैं आपकी बोन्स के लिए क्योंकि फुल ऑफ़ कैल्शियम होते हैं। और यहाँ पर मैंने हाफ़ कप लिया है और वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो kindly like, subscribe and share करना ना भूलिएगा। अच्छा जी, अब हमारे यहाँ पर सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं। अब हमें रूम टेम्परेचर का मिल्क लेना है, यानी दूध लेना है। एक कप के बराबर हम दूध इस्तेमाल करेंगे इसमें। और हमें इसकी एक डो बनानी है जो कि ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होनी चाहिए और ना ही बहुत हार्ड होनी चाहिए। यहाँ पर आपने एक बात का ख्याल रखना है कि आपने दूध को एकदम से इसमें शामिल नहीं करना। हम आस्ता आस्ता दूध शामिल करते हुए इसकी अच्छी सी एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इन्जॉय कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और अब हम ये देखें अच्छे तरीके से जो इसकी डो है वो हमें बस इतना ही एक कप दूध जो है वो इसमें गया है और बस एक कप दूध से ही जो है ये ज़बरदस्त सी हमारी डो तैयार होगी, बहुत ही सॉफ्ट सी। और बिल्कुल आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छे तरीके से जो है वो बाइंड कर लिया है। और ये देखें हमारी डो जो है वो बिल्कुल रेडी है। अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया और उसमें ऑयल ले लिया और आपने बहुत हाई फ्लेम पे इसको जो है वो फ्राई नहीं करना। फ्लेम जो है वो आपका लो होना चाहिए जब आप फ्राई करेंगे। अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो हमारे जो फ्रिटर्स हैं ये ऊपर से ब्राउन हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। ताकि जो हमारे फ्रिटर्स हैं वो अंदर से भी अच्छे तरीके से कुक हो जाएं। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो kindly like, subscribe and share करना ना भूलिएगा और bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
और यहाँ पर हमारे फ्रिटर्स जो हैं वो बहुत अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और ये अंदर से भी कुक हो चुके हैं। इस तरह से अब हम अपने सारे फ्रिटर्स को बना लेंगे। मैंने इस रेसिपी में तिल का इस्तेमाल किया है। सफ़ेद तिल जो होते हैं वो हमारी बोन्स के लिए बहुत अच्छे होते हैं, फुल ऑफ़ कैल्शियम होते हैं। और ये आप जो है वो स्नैक्स टाइम रेसिपी है, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी और बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए हमारे सारे फ्रिटर्स जो हैं वो बन के तैयार हो गए हैं बिल्कुल। और अब मैंने जो थोड़े से तिल हैं वो ऊपर से भी गार्निश कर दिए ताकि जो है वो लुक में और भी अच्छे लगे। मैं आपको इसको अंदर से तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए ऊपर से कितने क्रंची और मज़े के लग रहे हैं और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे फ़ीडबैक देना ना भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह एक और नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।